जी बेगम साबा, बताएं क्या क्या लेकर आऊं? दो किलो आलू, एक किलो मर्टर, एक ब्रेड और दो दर्जन अंडे और बेगम साबा गोश्ट नहीं लेकर आना? क्यों नहीं लेकर आना? ब्राइलर मुर्गी का गोश्ट लेकर आना वो क्यों बेगम साबा? वो इसलिए ब्राइलर मुर्गी का गोश्ट हमेशा मुनासिब दामे दस्तियाब होता है और जाइका भी बेहतरीन होता है लेकिन बेगम साबाब लेकिन वेकिन कुछ रही हमारी बेगम बहुत समझदार है और ये हमेशा मेरी और मेरे बच्चों की सहत का बहुत ख्याल लगती है ब्राइलर मुर्गी का गोश्ट इनसानी गजा का एहम जूज है और ये पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा खाया जाता है ब्राइलर चिकन प्रोटीन से भरपूर और जूध हजम भी है इसमें वाइटमिन्स B3, B6, B7 और B12 के साथ-साथ जिंक और आइरन भी है जो के इनसानी सहत के जामिन है ब्राइलर मुर्गी का गोश्ट बढ़ते हुए बच्चों, खामला खावातीन, वजुर्गों और बिमारों के साथ-साथ खावातीन के बालों, नाखुनों और जिंत के लिए इंतहाई मुफीद इसके साथ-साथ मुर्गी के अंडे में पाए जाने वाले घजाई अज़ा की वज़ा से इसको सुपरफूर भी कहते हैं डाल, सबजी और तरा-तरा के खानों में भी मुर्गी का गोश्ट पकता है जिससे ना सिर्फ खानों का जाईका लजीज होता है, बलके भरपूर तवानाई भी मिलती है आज ज़रद जल्दी आईएगा, आपकी पसंद चिकन ही पकेगा अरे वाँ ब्राइलर चिकन खाईए लज़त और सेहत, एक साथ पाईए यामी टेस्टी ब्राइलर चिकन आपके खानों को लजीज बनाएगा और आपको सेहत मन भी हमें खाईए सेहत बनाईए